जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। समय हो चला है आज के राशिफल का। बात करते हैं मेष राशि वालों की। लेन देन में सावधानी रखें, सेवकों से तालमेल बैठाएं। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का पाठ अवश्य पढ़ें। वृषभ राशि वाले स्वास्थ्य को लेकर गंभीर रहें। क्या करें? कार्य शुरू करने से पहले लंबी सांस लें। मिथुन राशि वाले मानसिक तनाव से बचें, क्रोध से दूरी बनाएं। क्या करें? श्री सुधिनाथ जी का चालीसा अवश्य पढ़ें। कर्क राशि वाले कार्य क्षेत्र में संघर्ष बढ़ सकता है, आलस्य बिल्कुल भी आने ना दें। क्या करें? श्री पार्श्वनाथ स्तोत्र अवश्य पढ़ें। सिंह राशि वाले जीवन साथी का सहयोग करें, वाणी पर नियंत्रण रखें। क्या करें? चांदी के गिलास में पानी पिएं। कन्या राशि वाले प्रेम संबंधों में रुकावट के चांस, लेकिन प्रयास जारी रखें। क्या करें? श्री मंदिर जी के दर्शन अवश्य करें। तुला राशि वाले सफलता अवश्य मिलेगी, दिन ठीक है। क्या करें? नमो सिद्धाणम की एक माला अवश्य फेरें। वृश्चिक राशि वाले नया निर्णय ले सकते हैं, आज का दिन आपका अपना है। क्या करें? घर पर जब लौटे तो खाली हाथ ना हो, कुछ ना कुछ लेकर लौटे। धनु राशि वाले परिवार में खुशियां बढ़ेंगी, परिवार को समय देने की आवश्यकता। क्या करें? जब घर से बाहर निकलें तो पहले दायां पैर बाहर निकालें। मकर राशि वाले क्रय विक्रय के लिए दिन अच्छा है, अधिक खरीदारी से लेकिन बचें। क्या करें? 21 बार नमोकार महामंत्र का उच्चारण अवश्य करें। कुंभ राशि वाले पति पत्नी के बीच तालमेल अवश्य बैठाएं, विरोधियों से भी सावधान रहने की आवश्यकता। क्या करें? छोटी इलायची वेदी पर अवश्य चढ़ाएं, ओम ह्रीं श्री विमलनाथ जिनेन्द्राय नमः बोलकर। मीन राशि वाले भावुकता में निर्णय लेने से बचें, आज बड़ा निर्णय तो कोई ना लें। क्या करें? लाल मसूर की दाल का दान करें। इसी के साथ अब बात करते हैं आज की सलाह की।
देखिए, आपके परिवार में अगर किसी सदस्य को बार बार नज़र लगती है तो इसके लिए श्री भक्तांबर स्तोत्र का 25वां काव्य बहुत उपयुक्त काव्य है। जिस व्यक्ति को नज़र लगती हो उसे चाहिए श्री भक्तांबर स्तोत्र का 25वां काव्य 25 बार रोजाना पढ़े। निश्चित रूप से नज़र लगने की संभावना काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है परवेश जैन जी ने बांसवाड़ा मध्य प्रदेश से। लिखते हैं, गुरुजी चरण स्पर्श, एक समस्या को लेकर मैंने आपको छः माह पूर्व एक पत्र लिखा था। आपने जो उपाय बताए थे उसे करने से मुझे बहुत लाभ हुआ है, लेकिन एक समस्या मेरी अभी और भी है कि मेरा बेटा मेरी सुनता नहीं है, मैं क्या करूं? परवेश जी देखिए, मंत्रों में बहुत शक्ति होती है। अगर आप श्रद्धा भाव के साथ उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ प्राप्त होगा। रही बात आपके पुत्र की, तो आप पुत्र को रोजाना पारसनाथ स्तोत्र अपने पास बैठाकर सुनाएं, निश्चित रूप से इससे भी उसमें एक बड़ा परिवर्तन आएगा। बंधुओं, आपकी भी अगर कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। इसी के साथ सभी को जय जिनेंद्र।